अमेरिका में गन फायरिंग की घटनाएं लगातार तेजी से बढ़ रही हैं। इसके कारण साल भर में अमेरिका में हजारों लोगों की जान चली जाती है। ऐसे में अमेरिकी सरकार को इस समस्या से छुटकारा पाने का कोई ठोस रास्ता नहीं सूझ रहा। इस बीच अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि बढ़ती गोलीबारी की वजह बंदूकें नहीं बल्कि आध्यात्मिक समस्या लगती है।
Our country has been chock full of guns for centuries, and there was no talk of massacres of school children until around the year 2000. That's when it really started. They started talking about it. This is not a gun problem. This is a mental health problem. This is a social problem. This is a cultural problem. This is a spiritual problem.
दरअसल ट्रंप इंडियानापोलिस में नेशनल राइफल एसोसिएशन की वार्षिक बैठक को संबोधित कर रहे थे, जहां उन्होंने डेमोक्रेट्स पर निशाना साधते हुए कहा कि देश सदियों से बंदूकों से भरा हुआ है और साल 2000 के आसपास स्कूली बच्चों के नरसंहार जैसी कोई बात भी नहीं होती थी। ये वास्तव में तब शुरू हुआ जब डेमोक्रेट्स की सत्ता रही। वहीं ट्रंप ने आने वाले राष्ट्रपति चुनाव के लिए अपनी दावेदारी पुख्ता करते हुए ये भी कहा कि अगर वो दोबारा अमेरिका के राष्ट्रपति चुने जाते हैं तो मौजूदा गन लॉ को वापस लेंगे और अमेरिका के हर स्कूल के प्रवेश द्वार पर सुरक्षा गार्ड तैनात करवाएंगे।